हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
नारी विश्व की चेतना, माया, ममता, मोह और मुक्ति है। नारी भावना प्रधान है, उसकी भावना को चोट न लगने पाए। नारी का असली श्रृंगार सादा जीवन उच्च विचार। नारी का सम्मान जहाँ है, संस्कृति का उत्थान वहाँ है। नारी को पददलित करना, परावलंबी बनाना निकृष्टतम कार्य है। नारी सुग्रहिणी गृह लक्ष्मी है, उसमें परिवार को स्वर्ग बनाने की प्रकृति प्रदत्त क्षमता विद्यमान है। नारी प्रकृति की बेटी है, सृष्टि की परम सौंदर्यमयी सर्वश्रेष्ठ कृति है। नारी की आत्मा में प्रेम का प्रसून खिलता है और सेवा का सौरभ समग्र सृष्टि को सुरभित करता है। नारी समर्पण और त्याग की प्रतिमा है। समर्पण उसकी दुर्बलता नहीं, उसकी गरिमा है। नारी मानव सृष्टि की वो धारा है जो सर्वदा शीतल होकर बहती है और गर्म होना जानती ही नहीं। नारी जन्मदात्री है, समाज का प्रत्येक भावी सदस्य उसकी गोद में पलकर संसार में खड़ा होता है। नारी की अवमानना का अर्थ है अपनी उद्गम शक्ति की गरिमा को गिराना। नारी का गुण लज्जा, भय या संकोच नहीं, बल्कि विनय, आत्मश्रद्धा, निर्भयता, शुचिता और आत्म सौंदर्य है। नारी परिवार का हृदय है। परिवार का संपूर्ण अस्तित्व तथा वातावरण नारी पर सुगृहिणी होने पर निर्भर करता है। नारी की क्षमता विकसित करने में लगाया गया श्रम, मनोयोग एवं धन असंख्य गुणा होकर लौटता है। नारी को श्रेय सम्मान देने वाले अपने अनुदान की तुलना में असंख्य गुणा प्रतिफल प्राप्त करते हैं। नारी व्यक्ति, समाज तथा राष्ट्र की जननी ही नहीं, वो जगत जननी है।
नारी के हाथ में संसार की समस्त निराशा और कटुता मिटाने की क्षमता विद्यमान है। नारी पुरुष की पूरक सत्ता है, वो मनुष्य की सबसे बड़ी शक्ति है। उसके बिना पुरुष का जीवन अपूर्ण है। नारी शिक्षा की उपेक्षा करना उसे मानसिक दृष्टि से अपंग बना देने जैसा अन्याय है। नारी देवी है, उसके अंतःकरण में कोमलता, करुणा, ममता, सहृदयता एवं उदारता की पाँच देव प्रवृत्तियाँ सहज स्वाभाविक रूप से अधिक हैं। नारी का पिछड़ापन मनुष्यता का अपराध है।